हे स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे polygenic inheritance की एंड epistasis की। तो polygenic inheritance क्या है, ये हमारा आज का टॉपिक है। polygenic inheritance हम उस inheritance को कहते हैं जो कि डिपेंड करती है मल्टीपल अलील पे। एक ट्रेट के लिए मल्टीपल जीन मौजूद होते हैं। एक पॉलीजेनिक का मतलब है एक ट्रेट के लिए, एक कैरेक्टर के लिए मल्टीपल जीन का होना। तो हमने पहले जब पढ़ा है ट्रेट के बारे में, तो जब भी एक ट्रेट होता है हमारे पास तो उस ट्रेट को कंट्रोल करने के लिए कोई ना कोई जीन होती है, कोई ना कोई अलील मौजूद होती हैं। सपोज़ एक हाइट का जो कैरेक्टर था उसको कंट्रोल करने के लिए हमारे पास जो जीन थी उसके पास दो अलील थी, एक थी टॉल और एक थी ड्वार्फ। तो ये दो अलील मौजूद थी एक इस जीन की। तो एक ट्रेट जो कि क्या है, हाइट है, उसको कंट्रोल करने के लिए हमारे पास कितने जीन हैं, सिर्फ एक ही जीन है जिसके पास दो अलील हैं, यानी कि जीन सिर्फ एक ही है। तो हमारे पास जितनी भी हमने डिस्कस की थी inheritance वो सारी क्या थी, क्वालिटेटिव। क्वालिटेटिव का मतलब है कि उसके अंदर हमने देखा था कि सिर्फ जो जीन है, एक ही जीन थी, वो किसको कंट्रोल करी थी, उस कैरेक्टर को कंट्रोल करी थी। तो एक जीन का होना, उस कैरेक्टर को कंट्रोल करना, सिर्फ एक ही जीन उससे कंट्रोल हो रही थी और उसके अंदर हम चाहे उसके अंदर मल्टीपल अलील भी मौजूद हो, लेकिन उसकी जो फिनोटाइप थी वो सिर्फ एक ही अलील पे डिपेंड कर रही थी कि वहाँ पर कौन सी अलील मौजूद है। तो अगर ये ऑर्गेनिज्म है तो इसके अंदर अगर टॉल वाली अलील है तो ये ऑर्गेनिज्म टॉल होगा, और अगर इसके अंदर शॉर्ट वाली अलील है तो ये ऑर्गेनिज्म क्या होगा, शॉर्ट होगा। तो इसकी जो फिनोटाइप है वो किस पे डिपेंड कर रही है, इसकी फिनोटाइप सिर्फ एक अलील पे डिपेंड कर रही है जो अलील इसके अंदर मौजूद है। तो इसलिए हम इस inheritance को क्वालिटेटिव inheritance कहते हैं, जो हम हमने पहले पढ़ी है, क्योंकि इसके अंदर क्वांटिटी पे डिपेंड नहीं करी कि कितने अलील इसके अंदर मौजूद हैं, अलील कितने हैं वो उस पर डिपेंड नहीं कर रही। इसके अंदर सिर्फ जो डिपेंडेंस है वो सिर्फ इस पे हो रही है कि कौन सी अलील है। तो इसके अंदर अगर टॉल वाली अलील है तो ये टॉल होगा, और ड्वार्फ वाली अलील है तो ये इसके अंदर ड्वार्फ होगा, ये प्लांट या फिर कोई भी ऑर्गेनिज्म। तो यहाँ पर ये क्वालिटेटिव inheritance कहलाता है। जबकि ये जो polygenic inheritance है ये एक क्वांटिटेटिव inheritance है, यानी कि यहाँ पर क्वांटिटी की बात होगी कि कितने अलील मौजूद हैं एक ट्रेट के लिए। तो इसको हम आगे देखते हैं कि किस तरह से ये क्वांटिटेटिव inheritance है। तो पहले हमने जो भी ट्रेट्स डिस्कस किए, जैसे कि हमारे पास टॉल ड्वार्फ यानी कि हाइट का ट्रेट है, ब्लड ग्रुप का है या आर एच फैक्टर का है, ये जो भी ट्रेट हैं ये किसी एक जीन से कंट्रोल हो रहे थे, यानी कि एक जीन जो सिंगल लोकस पर जो जीन मौजूद है उसके दौरान ये कंट्रोल हो रहे थे। लेकिन यहाँ पर हमारे पास जो polygenic inheritance है वो डिफरेंट जीन पर यानी कि एक से ज़्यादा जीन पर वो डिपेंड करता है, और एक कैरेक्टर के लिए मल्टीपल जीन्स यहाँ पर मौजूद होते हैं। हमारे पास कुछ ऐसे भी कैरेक्टर होते हैं जिनके पास एक से ज़्यादा जीन हैं, यानी कि कुछ ऐसे जीन हैं, दो या फिर तीन जीन होंगे जो कि क्या होंगे, सिर्फ एक ही कैरेक्टर को कंट्रोल कर रहे होंगे। एक ट्रेट के लिए मल्टीपल जीन जो है इसका होना ये polygenic inheritance कहलाता है। तो on the other hand some traits are controlled by, कुछ ट्रेट जो हैं, कुछ कैरेक्टर जो है वो कंट्रोल होते हैं मैनी जीन से, मतलब कि एक से ज़्यादा जीन्स उस कैरेक्टर को कंट्रोल कर रहे होंगे। मल्टीपल अलील नहीं, मल्टीपल जीन्स की यहाँ पर बात हो रही है। मल्टीपल अलील्स तो वैसे भी हमारे पास मौजूद होते हैं, लेकिन मल्टीपल जीन्स एक कैरेक्टर को कंट्रोल करें, इस चीज़ को हम polygenic inheritance कहते हैं। तो अब ये किस तरह से होगा, इनकी inheritance किस तरह से होगी, इसको देखते हैं। Their phenotype will work in additive manner, उनका जो फिनोटाइप है वो एडिटिव मैनर के अंदर काम करेगा। लेकिन जैसे कि अगर हमारे पास किसी एक कैरेक्टर के लिए क्या है, तीन जो है वो जीन कंट्रोल कर रही हैं एक कैरेक्टर को, तो ए बी सी ये तीन जीन हैं जो एक ही कैरेक्टर को कंट्रोल कर रही हैं। अगर उसके अंदर ए जीन जो है ये एक्सप्रेस होगी तो उसका जो कैरेक्टर है उस, उस पर एक ख़ास इम्पैक्ट पड़ेगा। अगर उसके अंदर बी जीन भी एक्सप्रेस होगी तो फिर उसका इम्पैक्ट थोड़ा और बढ़ जाएगा, और अगर सी जीन ये भी एक्सप्रेस होगी तो उसका इम्पैक्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा। यानी कि ये एडिटिव मैनर के अंदर काम करेंगी, जो भी जीन एक्सप्रेस होगी उसका असर जो है, उसका इम्पैक्ट जो है वो उस कैरेक्टर पे बढ़ जाएगा। तो यानी कि अगर कोई जीन एक्सप्रेस हो रही है तो उसका जो इम्पैक्ट है, उसका जो काम है, वो काम, उसका इम्पैक्ट उसके अंदर ऐड हो जाएगा, उस पहले वाले कैरेक्टर के अंदर वो कैरेक्टर ऐड हो जाएगा, और इस तरह से ये एडिटिव मैनर के अंदर वो फंक्शन करेंगी। तो ये अलील का जो काम होगा, जो इनका वर्क होगा, वो ऐड होता जाएगा एक दूसरे, उनका जो फिनोटाइप है वो एडिटिव मैनर के अंदर काम करेगा। तो ये इसीलिए इसको हम, इसी, इसीलिए इसको हम क्वांटिटेटिव inheritance कहते हैं। क्वांटिटेटिव inheritance क्यों कहते हैं? क्योंकि ये इनका जो फिनोटाइप है वो एडिटिव मैनर के अंदर वर्क करता है। The phenomena of inheritance where single trait is controlled by two or more than two separate pairs of genes are called, are called polygenic inheritance. यानी कि एक ऐसी, ऐसी फिनोमेना जिसके अंदर एक सिंगल कैरेक्टर कंट्रोल हो रहा है एक से ज़्यादा जीन से, और वो एडिटिव मैनर के अंदर अपना इम्पैक्ट दिखा रहे हैं वो जीन्स, और वो उनका जो फिनोटाइप है वो फिनोटाइप कहलाता है कंटिन्यूसली वेरिंग ट्रेट। ऐसे ट्रेट जिनके पास जो कि पॉलीजेन मतलब एक से ज़्यादा जीन से वो कंट्रोल हो रहे हैं, पॉली जीन से कंट्रोल हो रहे हैं, तो उनको हम कहते हैं कंटिन्यूसली वेरिंग ट्रेट, क्योंकि उनका जो फिनोटाइप है वो वेरी करता रहता है। और वो क्यों वेरी करता है? क्योंकि उनके अंदर सारे जीन्स के सारे अलील्स, जितने भी अलील उसको कंट्रोल कर रहे हैं, उन सभी का इम्पैक्ट जैसे ही ऐड होता जाता है तो उनका जो ट्रेट है वो वेरी करता जाता है, मतलब कि कंटिन्यूसली वो चेंज होता जाता है। तो इस तरह से ये कंटिन्यूसली वेरिंग ट्रेट कहलाते हैं। तो दूसरी तरफ हमारे पास है epistasis, और epistasis एक ऐसी कंडीशन है जिसके अंदर एक जीन जो है उस, उस पर एक दूसरी जीन जो है वो उस पर आके एक इम्पैक्ट डालती है, यानी कि उसको कंट्रोल करती है। दो जीन्स आपस में जो है ये बिल्कुल ही मुख्तलिफ होती हैं, दो अलग-अलग लोकस पर मौजूद होती हैं, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, ये एक अलग ही कंडीशन है जिसके अंदर क्या होता है कि एक जीन जो है वो दूसरी जीन को कंट्रोल करती है। तो इसके अंदर लिखा है कि phenomena of inheritance where expression of one gene is controlled by the another gene. मतलब एक जीन जो कि ओरिजिनल जीन है उसको एक दूसरी जीन आकर कंट्रोल करती है। इस फिनोमेना को हम कहते हैं epistasis. तो एपी वर्ड का मतलब है अबोव और स्टेसिस का मतलब है टॉप, यानी कि ये ऊपर आकर उसको दूसरी वाली जीन को आकर सप्रेस करेगी, उसका इम्पैक्ट कम करेगी और ख़ुद वहाँ पर आकर वहाँ पर आकर एक्सप्रेस होगी। तो यहाँ पर इसको कंफ्यूज नहीं किया जाए कि ये जो है ये को डोमिनेंस यहाँ पर नहीं है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस भी नहीं है। डोमिनेंस क्या है, देखें डोमिनेंस यहाँ पर नहीं है। डोमिनेंस का मतलब है कि दो अलील जो है वो एक दूसरे को आकर, मतलब उन दो, दो अलील्स के बीच में इंटरेक्शन है, दो अलील्स के बीच में वहाँ पर क्या है, एक रिलेशनशिप है। जब हम एक लोकस पर दो अलील होती हैं, सपोज यहाँ पर क्या है, ये दो आपके पास क्रोमोसोम है और इनका इस पर ए ए है और यहाँ पर बी है। तो अब क्या है कि यहाँ पर ये जो है ये डोमिनेंट हो जाएगी, जो ये कैपिटल आ रही है ये डोमिनेंट होगी, तो यहाँ पर ये एक्सप्रेस हो जाएगी। अब देखें ये डोमिनेंट है इसीलिए यहाँ पर एक्सप्रेस हो गई। तो ये दो अलील्स के बीच में यहाँ पर एक ही कैरेक्टर की बात हो रही है और ये जीन कितनी होगी, सिर्फ एक ही जीन है जिनके दो अलील मौजूद हैं। लेकिन अगर हम इसको देखें epistasis को, तो यहाँ पर क्या होगा कि दो अलग अलग लोकस पर, ये होमोलोगस क्रोमोसोम भी नहीं है, मतलब कि दो अलग अलग लोकस पर एक ए जीन है और यहाँ पर इसकी ये सपोज ये मौजूद है, दूसरी बी जीन है तो यहाँ पर ये बी मौजूद है, ठीक है। तो ये ए और बी इन दोनों के बीच में इंटरेक्शन होगा, यानी कि ये ए जो है या तो ये बी जो है ये ए के ऊपर से इसको रिसेसिव कर देगी या इसको कंट्रोल करेगी, और यहाँ पर इसको हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो मतलब कि एक जीन जो है वो दूसरी जीन को इम्पैक्ट करेगी और एक जीन ओरिजिनल जीन जो है वो या तो सप्रेस हो जाएगी या तो उसका इम्पैक्ट कम हो जाएगा। तो यही इसे हम कहते हैं epistasis. तो इसकी डेफिनेशन यहाँ पर लास्ट में भी लिखी है कि ये वो फिनोमेना है जो कि इंटरेक्शन है बिटवीन डिफरेंट जीन्स, ये दो डिफरेंट जीन्स जो है उनके बीच में ये क्या है, इंटरेक्शन है। अब पॉलीजेनिक ट्रेट्स की क्या क्या एग्जांपल हैं, जैसे कि यहाँ पर एक हमारे पास आ, कुछ एग्जांपल्स हैं जिनको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। एक है वीट ग्रेन, जो कि वीट का जो ग्रेन्स हैं उनका कलर जो होता है वो पॉलीजेनिक ट्रेट है। और दूसरे आपके पास है इंसान की skin colour, human skin colour, ये भी एक पॉलीजेनिक ट्रेट है। इंसान का जो वेट होता है ये भी पॉलीजेनिक ट्रेट है, और साथ में हाइट वगैरह, ये सारे पॉलीजेनिक ट्रेट्स हैं। और इनको इनको हम सारे को सभी को डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन स्किन कलर और साथ में आपके पास जो वीट ग्रेन कलर है इसको हम डिस्कस करेंगे। तो polygenic inheritance यहाँ पर इसको देखते हैं कि जैसे कि बताया गया है कि दो डिफरेंट ऐसे ट्रेट्स जो कि एक से ज़्यादा जीन से कंट्रोल हो रहे हैं उनको हम कहते हैं polygenic inheritance और उनको वो एडिटिव मैनर के अंदर काम करते हैं। और ये इनके पास देखें अब दो जीन है, अगर दो जीन कंट्रोल कर रहे हैं तो उनके पास टोटल अलील कितने हो जाएंगे, चार अलील हो जाएंगे। तो अब यहाँ पर अगर दो जीन है तो चार अलील होंगे और अगर तीन जीन एक कैरेक्टर को कंट्रोल कर रहे हैं तो उसके छः अलील हो जाएंगे। तो इस तरह से डिफरेंट अलील जो कि डिफरेंट लोकस पर मौजूद हैं और डिफरेंट जीन के वो अलील हैं तो वो सारे मिलकर एक कैरेक्टर को कंट्रोल करेंगे और अपना एडिटिव मैनर के अंदर अपना एडिटिव इफेक्ट दिखाएंगे। तो ये क्वांटिटेटिव इफेक्ट अपना वहाँ पर शो कर रहे होंगे। ये सारे जीन्स पॉली जीन्स कहलाते हैं और ये कैरेक्टर पॉलीजेनिक ट्रेट कहलाते हैं। तो ये या तो उनका कोई पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा या तो उनका नेगेटिव इम्पैक्ट होगा। हर अलील का देखें हमारे पास दो तरह के अलील होते हैं, एक डोमिनेंट अलील और एक रिसेसिव अलील। अगर यहाँ पर ए जो है ये कलर को थोड़ा सा बढ़ा रहा है यानी कि पिगमेंट को प्रोड्यूस कर रहा है और कलर को डार्क करवा रहा है, तो यहाँ पर स्मॉल ए जो है ये कोई पिगमेंट प्रोड्यूस नहीं करेगा और उसका कलर डार्क नहीं होगा। दूसरी तरफ हमारे पास अगर बी मौजूद है तो ये बी क्या करवाएगा, ये कलर को जो है डार्क करवाएगा और इस, इस पिगमेंट को प्रोड्यूस करवाएगा, जबकि स्मॉल बी जो होगा ये पिगमेंट प्रोड्यूस नहीं करवाएगा। तो इस तरह से पॉजिटिव और नेगेटिव इम्पैक्ट जो है वो मौजूद होंगे इन अलील की। हर अलील का या तो पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा या तो नेगेटिव इम्पैक्ट होगा उस कैरेक्टर पर। तो इस तरह से वो कैरेक्टर या तो वो पॉजिटिव डायरेक्शन के अंदर जाएगा या नेगेटिव डायरेक्शन के अंदर जाएगा। हर अलील का अपना अपना इम्पैक्ट होगा। अब हम डिस्कस करते हैं वीट ग्रेन कलर को। वीट के जो ग्रेन कलर्स होते हैं वो उनका कलर बहुत डिफरेंट डिफरेंट आपको दिखता है। या तो वो बहुत डार्क रेड कलर होता है या तो वो बिल्कुल ही वाइट जो है वो कलर आपको दिखता है। तो ये डिपेंड करता है कि उसके अंदर कितने पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील मौजूद हैं। ऐसे अलील जो कि पिगमेंट को प्रोड्यूस करवाते हैं। जब पिगमेंट प्रोड्यूस होगा तो फिर आपके पास उसका कलर क्या हो जाएगा, वो डार्क हो जाएगा और वो रेड की तरफ जाएगा यानी कि डार्कनेस की तरफ। अगर उसके अंदर पिगमेंट प्रोड्यूस नहीं होंगे, उसके अंदर जो भी अलील हैं वो पिगमेंट प्रोड्यूस करने वाले नहीं हैं बल्कि रिसेसिव अलील हैं, तो फिर पिगमेंट प्रोड्यूस नहीं होगा और वो वाइट की डायरेक्शन के अंदर जाएगा। तो इस तरह से बहुत सारे फिनोटाइप्स यहाँ पर प्रोड्यूस होंगे। The colour of wheat grain vary from white to dark. इसके अंदर वाइट टू डार्क जो है वो white to dark red colour तक ये जो है वेरी करता है। इसके अंदर वाइट प्लांट्स भी होंगे और dark red plant grain colour produce producing plant भी मौजूद होंगे। यानी कि कुछ ऐसे भी होंगे जिनके पास क्या होगा, वाइट कलर होगा, और कुछ ऐसे होंगे जिनके पास डार्क रेड कलर होगा वीट ग्रेन का। It is a best example of polygenic inheritance और continuously varying trait. Seven different phenotypes इसके अंदर आपको मिलते हैं, यानी कि जैसे ही वो कोई एक अलील एक्सप्रेस होगी तो उसका इफेक्ट जो है वो ऐड हो जाएगा और एक नया फिनोटाइप आपको दिखेगा। तो इस तरह से आपके पास टोटल सेवन डिफरेंट फिनोटाइप आप, आपको मिलते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये दिखाए हुए हैं, एक है डार्क रेड और दूसरा है मॉडरेटली डार्क रेड और एक है रेड और लाइट पिंक, पिंक, ये आपके पास दूसरा लाइट पिंक है और लास्ट में ये वाइट है। तो इस तरह ये यहाँ पर होगा, ये लाइट रेड है और यहाँ पर ये पिंक है, लाइट पिंक है और वाइट है। तो इस तरह से ये सेवन डिफरेंट जो फिनोटाइप्स हैं वो इसके अंदर आपको मिलते हैं। एक एक्सपेरिमेंट किया गया था जो कि एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था नेल्सन एले ने। तो इन्होंने क्या किया कि इन्होंने एक आपके पास प्लांट लिया जो कि था, था वाइट ग्रेन का, वीट ग्रेन कलर जो कि क्या था, एक था रेड और दूसरा आपके पास था वाइट। तो ये दो प्लांट्स थे, एक रेड वाला और एक वाइट वाला। इन दोनों को जब इन्होंने क्रॉस करवाया तो इन्होंने देखा एफ वन के अंदर जो प्लांट्स प्रोड्यूस हुए वो सारे प्लांट्स जो थे वो कौन से थे, लाइट रेड ग्रेन प्लांट्स थे। यानी कि एक इंटरमीडिएट जो है वो सबसे इंटरमीडिएट जो फिनोटाइप है वो इनको मिला। जब इन्होंने इसको क्रॉस करवाया और यहाँ पर वाइट को दोनों को क्रॉस करवाया तो इनको ये जो है लाइट रेड वाला ये फिनोटाइप इनको मिला, यानी कि एक इंटरमीडिएट फिनोटाइप इनको मिला। जब इन्होंने इस प्लांट को इस प्लांट को दोबारा सेल्फ फर्टिलाइज करवाया तो अब देखें इन्हें एक शक था कि ये जो है ये एक ऐसी Inheritance है जो कि इनकम्प्लीट डोमिनेंस की वाली Inheritance है। यानी कि इन्होंने सोचा कि ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस है। क्यों? क्योंकि जब भी हम इनकम्प्लीट डोमिनेंस के अंदर दो प्लांट्स को जब हम क्रॉस करवाते हैं तो उसके अंदर एक इंटरमीडिएट फिनोटाइप हमें मिलता है और इंटरमीडिएट फिनोटाइप इसके अंदर वैसे ही हमें मिल रहा था। तो इन्होंने सोचा ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस तो नहीं है। तो इन्होंने ये फाइंड आउट करने के लिए कि क्या ये इन इनकम्प्लीट डोमिनेंस है या फिर नहीं है, तो इन्होंने क्या किया कि इन्होंने फिर से एफ वन के प्लांट्स को जो है इन्होंने सेल्फ फर्टिलाइज़ करवाया। तो जब सेल्फ फर्टिलाइज़ करवाया तो अगर ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस होती तो इनको जो रेशो मिलना था वो रेशो ये होता कि one ratio three, one ratio two ratio one इन्हें ये मिलना था। लेकिन ये रेशो इनके पास नहीं आया जो कि इनकम्प्लीट डोमिनेंस में आता है। यहाँ पर इनको डिफरेंट सेवन टाइप के डिफरेंट प्लांट्स इनको मिले जो कि ये थे डार्क रेड, मॉडरेटली रेड और ये सारे डिफरेंट प्लांट्स इनको यहाँ पर मिले। और इनका जो रेशो था वो भी डिफरेंट था, जैसे कि यहाँ पर एक जो था वो one ratio six ratio fifteen ratio twenty, तो इस नंबर के अंदर, इस रेशो के अंदर ये आपको मिले। जैसे कि ये रेड जो है डार्क रेड, इसका रेशो था वन, जबकि मॉडरेटली डार्क रेड का रेशो था सिक्स और रेड का रेशो था फिफ्टीन, जबकि लाइट रेड का रेशो था ट्वेंटी, पिंक का रेशो था फिफ्टीन और यहाँ पर लाइट पिंक का रेशो सिक्स और वाइट का रेशो वन था। तो ये सभी सेवन डिफरेंट फिनोटाइप इसको मिले और इनका जो रेशो था वो भी सबसे एक दूसरे से डिफरेंट। तब इन्हें ये बात पता नहीं थी कि ये जो है पॉलीजेनिक ट्रेट है या polygenic inheritance यहाँ पर हो रही है। तो बाद में जो है इन्होंने ये फाउंड किया कि ये जो कैरेक्टर है ये कंट्रोल हो रहा है डिफरेंट अलील से और यहाँ पर तीन डिफरेंट जीन जो है ये इन्वॉल्व हैं। एक जीन है जीन ए और दूसरी है बी और तीसरी है जीन सी। तो थ्री डिफरेंट जीन लोकाई यहाँ पर इन्वॉल्व हैं और हर इंडिविजुअल के अंदर इसके लिए सिक्स अलील मौजूद हैं। क्योंकि तीन जीन हैं तो टोटल सिक्स अलील होंगे, एक अलील जो है वो डोमिनेंट और दूसरी रिसेसिव। तो इस तरह से सिक्स अलील मौजूद हैं इन तीन कैरेक्टर जीन के लिए। ये तीनों जो है जीन ये कंट्रोल करेंगी इस कैरेक्टर को, जो कि कैरेक्टर क्या है, कलर। अब इसके अंदर अगर एक जीन जो है वो कैपिटल हो जाएगी तो जिस यानी कि डोमिनेंट हो जाएगी तो ये एक्सप्रेस होगी और इसकी वजह से यहाँ पर क्या होगा कि एक जो पिगमेंट है वो प्रोड्यूस होगा और यहाँ पर एक स्टेप आगे आ जाएगा, यानी कि यहाँ पर लाइट पिंक प्रोड्यूस हो जाएगा। अगर दूसरी भी अलील यहाँ पर कैपिटल होगी तो उसकी वजह से यहाँ पर एक और स्टेप आगे आ जाएगा और यहाँ पर पिंक कलर हो जाएगा उसका। अगर एक और आपके पास ये यानी कि बी बी और सी सी और ये सारे जो है अगर कैपिटल होंगे तो इसकी वजह से हमारे पास ये सबसे डार्क जो है ये कलर प्रोड्यूस होगा, यानी कि डार्क रेड कलर इसका प्रोड्यूस होगा। तो अगर ये ऐसा इस तरह का जीनोटाइप किसी के पास मौजूद होगा तो उसका कलर जो है वो डार्क रेड होगा। तो इस तरह से एडिटिव मैनर के अंदर इनके जो अलील हैं वो ऐड करते जाते हैं, उस उस इम्पैक्ट को, अपना इम्पैक्ट जो है वो यहाँ पर काज करते हैं। इसके अंदर ये तीन जो अलील हैं ये वो अलील हैं जो कि पिगमेंट को प्रोड्यूस करते हैं और ये स्मॉल वाले जो तीन अलील हैं ये वो अलील हैं जो कि पिगमेंट को प्रोड्यूस नहीं करते। तो अगर एक ऐसा प्लांट जिनके पास ये जीनोटाइप है तो उसका कलर बिल्कुल ही क्या होगा, डार्क रेड, और जिसके पास ये जीनोटाइप है उसका कलर बिल्कुल ही वाइट होगा, यानी कि कोई इसके पास कोई पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील नहीं है, यानी कि कोई ऐसी अलील जो कि कैपिटल हो, यानी कि वो पिगमेंट को प्रोड्यूस करे, तो कोई ऐसी अलील इसके पास नहीं है, इसलिए ये कोई पिगमेंट प्रोड्यूस नहीं होगा और इसके अंदर इसका कलर वाइट हो जाएगा। जब इन्होंने क्रॉस करवाया तो जब हम यहाँ पर इन दोनों का क्रॉस करवाते हैं तो अब देखें क्या आना है यहाँ पर, इन, आ, कुछ ऐसा आपको फिनोटाइप यहाँ पर जीनोटाइप मिलेगा कि यहाँ पर इसके अंदर capital A small A, capital B small B और कैपिटल सी स्मॉल सी, ये वाला जीनोटाइप जो है ये इसको मिला। जब इन्होंने यहाँ पर ऊपर क्रॉस करवाया था तो यहाँ पर ये जीनोटाइप मिला है और ये जीनोटाइप जो है ये इससे रिलेट करता है। अब इससे किस तरह से रिलेट करता है आप इसमें देख सकते हैं कि कितने इसमें पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील है, एक दो और तीन पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील हैं। तो यहाँ पर तीन पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील वाला जो होता है वो यहाँ पर ये होता है। जब भी आप ये पता कैसे लगाएंगे, जब भी एक पिगमेंट प्रोड्यूसिंग प्रोड्यूसिंग अलील मौजूद हो किसी के जीनोटाइप में तो फिर वो होगा लाइट पिंक, और किसी के पास दो पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील हो तो वो पिंक होगा, और किसी के पास तीन पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील हो, चार हो, पाँच हो या छः हो तो वो इस तरह से ये आप पता लगा सकते हैं कि उनका जो जीनोटाइप है वो किस कैटेगरी से आता है। तो अगर अब इसके अंदर देखें तो इसके पास टोटल छः जो है वो पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील हैं, तो इसका मतलब है ये डार्क रेड होगा। अब इसके अंदर क्या है, कोई पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील नहीं है तो ये वाइट होगा, यानी कि यहाँ पर ज़ीरो है। ठीक है, तो इस तरह से आप पता लगा सकते हैं। अब यहाँ पर ये जब क्रॉस करवाएंगे एफ टू के अंदर, यानी कि हमने जो आपके पास प्लांट था जो क्या था, लाइट रेड था, हम हमने उसको सेल्फ फर्टिलाइज करवाया और अब उस सेल्फ फर्टिलाइजेशन के नतीजे के अंदर उसके अंदर कितने बने, कितने स्पर्म्स यानी कि गैमीट्स कितने टाइप के आए, तो उसके अंदर आठ टाइप के गैमीट्स जो है वो यहाँ पर बने हैं। तो आठ टाइप के गैमीट और यहाँ पर दूसरे सेम टू सेम आठ टाइप के गैमीट से हम जब फर्टिलाइज़ करेंगे तो टोटल हमारे पास कितने सिक्सटी फोर जो है वो इनके कॉम्बिनेशंस बनेंगे और सिक्सटी फोर प्लांट्स यहाँ पर आपके पास बनेंगे। और उन प्लांट्स के अंदर आपको यही रेशो मिलेगा कि एक जो होगा वो डार्क रेड होगा, सिक्स मॉडरेटली रेड होंगे और यही जो है ये रिज़ल्ट आपको इसके अंदर दिखता है। ये देखा गया है कि सारे जो पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील हैं वो रेड पिगमेंट को बनाते हैं, यानी कि यहाँ पर कोई भी कैपिटल, जब भी कैपिटल ए आएगा तो रेड पिगमेंट बनेगा, अगर आपके पास स्मॉल बी आएगा, कैपिटल बी आएगा तो भी रेड पिगमेंट बनेगा और कैपिटल सी आएगा तो भी रेड पिगमेंट बनेगा। तो अगर आपके पास एक बार कैपिटल ए, दूसरी बार कैपिटल ए आया तो दो बार रेड रेड पिगमेंट बनेगा और आपके पास अगर ये जितने बार भी, मतलब कि ये सारे अगर आ जाएंगे तो डार्क रेड, सबसे ज़्यादा डार्क जो रेड है वो कलर यहाँ पर शो हो जाएगा। तो अब यहाँ पर देखें क्या हुआ कि अब अगर ये जीनोटाइप है तो सबसे डार्क रेड है और ये जीनोटाइप किसके पास मौजूद है, सिर्फ इस फर्स्ट वाले के पास मौजूद है। फर्स्ट वाले के पास देखें कौन सा जीनोटाइप है, सबसे आ, सारे कैपिटल लेटर्स वाला है, यानी कि सिक्स इसके पास अलील होंगी जो कि क्या है, पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील हैं और ये इसका सबसे ज़्यादा डार्क जो है वो इसका कलर होगा। तो यहाँ पर अब हम आगे देखते हैं, कोई ऐसा ग्रेन है जिसके पास क्या है, एक अलील है। सपोज़ यहाँ पर हम इसको देखते हैं कि ये तीन ऐसे ग्रेन वाले जीनोटाइप हैं जिनके पास सिर्फ एक ही अलील है, जो क्या है, यहाँ पर देखें इस पे कैपिटल सी है, इसके अंदर एक कैपिटल बी है और इसके अंदर कैपिटल ए है, बाकी सारे स्मॉल हैं, यानी कि इनके पास सिर्फ एक ऐसी अलील है जो कि क्या है, पिगमेंट प्रोड्यूसिंग है। तो इसके अंदर सिर्फ एक बार ही पिगमेंट प्रोड्यूस होगा और अगर एक बार पिगमेंट प्रोड्यूस होगा तो इसके सबसे कम वाला यानी कि लाइट पिंक इनका जीनोटाइप हो जाएगा। तो अब उसके बाद अगर किसी के पास दो जो है अलील हैं जो कि पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील हैं, तो दो इनके अंदर कैपिटल लेटर्स होंगे, यानी कि एक कैपिटल ये है और दूसरा बी कैपिटल है, या हो सकता है बी कैपिटल हो सी कैपिटल हो, और या हो सकता है ए और सी इनके अंदर दो कैपिटल मौजूद हो। तो अगर ऐसा है तो फिर यहाँ पर दो पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील्स हैं और दो पिगमेंट प्रोड्यूस करने वाले अगर अलील किसी के पास मौजूद हैं तो उसका क्या होगा, पिंक होगा। अब ऐसा किस तरह से आपने पता लगाया, ये मैंने ऊपर आपको बताया था कि अगर यहाँ पर ज़ीरो पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील है तो वो वाइट होगा, वन पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील है तो वो लाइट पिंक होगा, दो पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील है तो पिंक होगा, और इस तरह से आप नंबर को बढ़ाते जाएंगे। किसी के पास छः जो है वो पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील है, यानी कि सारे जो है ये कैपिटल हैं तो वो डार्क रेड होगा। तो इस तरह से यही बात यहाँ पर बताई जा रही है कि किसी के पास अगर ये इनमें से कोई भी जीनोटाइप देखकर आपको पूछा जा सकता है कि उनका जो कलर है वो कौन सा है। तो आपने ये मैच करना है इससे कि अगर आपको ये पूछा जाए, इनके अंदर देखें कितने हैं कैपिटल वाले, यानी कि चार कैपिटल वाले हैं, तो अगर चार कैपिटल लेटर्स हैं इसका मतलब है चार पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील हैं। और इसका आप किससे मैच करेंगे, आप यहाँ पर इस इस पे देखेंगे कि किसके पास चार पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील होते हैं। तो यहाँ पर रेड के पास जो है वो चार पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील होते हैं और इसका मतलब है यहाँ पर इसका कलर क्या होगा, रेड होगा। तो अब यहाँ पर रेड कलर जो है ये शो होगा। तो इस तरह से ये वही बातें लिखी हैं। किसी के पास अगर सारे जो है ये कैपिटल वाले हैं तो यहाँ पर सिर्फ एक ही जो है ये क्या है, स्मॉल है, तो इसका मतलब है इसके पास पांच पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील हैं और इसका मतलब है इसका जो है मॉडरेटली डार्क रेड इसका कलर होगा। तो ये फिनोटाइप शो करता है कि ये जिस तरह से ये पिगमेंट प्रोड्यूसिंग अलील बढ़ रहे हैं इस तरह से इनका जो फिनोटाइप है वो ऐड हो रहा है और एडिटिव मैनर के अंदर इनका फिनोटाइप वर्क कर रहा है। इनके फिनोटाइप पर एनवायरनमेंटल फैक्टर्स भी असर करते हैं और इनके न्यूट्रिएंट्स और वाटर भी इन पर इम्पैक्ट करते हैं। तो आपने देखा कि किस तरह से polygenic inheritance जो है वो वर्क करती है। इसके अंदर जो तीन जीन हैं वो तीनों जीन एडिटिव मैनर के अंदर इम्पैक्ट करते हैं एक कैरेक्टर को और एडिटिव मैनर के अंदर अपना असर उस कैरेक्टर पे दिखाते हैं। तो ये था आज का लेक्चर। नेक्स्ट वीडियो में हम स्किन कलर को डिस्कस करेंगे जो कि एक polygenic inheritance है, उसको भी हम कवर करेंगे। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।